की बार मैसेज किया था एक लड़के ने कि आपका भाई वहाँ पे कुछ फायरिंग हुई थी, धुआँ हो गया था तो हमें कुछ दिखाई नहीं दिया, आपका भाई हमसे अलग है उसको ढूंढ लेना बस, इतना ही मैसेज है।
अच्छा।
उसके बाद कुछ किसी ने भी एजेंट ने उनको दबा दिया कि किसी को उनके घर वालों से कांटेक्ट नहीं करना, किसी के बारे में कुछ नहीं बताना है। तो उसके बाद किसी ने भी हमारे साथ कुछ भी बात नहीं की।
यानी कि भाई मटौर गांव में पहुंच चुके हैं और आपको पता है पूरे हरियाणा के अंदर एक ही चर्चा चली हुई है कि मलकीत की जो हत्या हुई है उसको न्याय मिले। तो ऐसे में हमारा भी प्रयास, हमारा चैनल भी पहुंचा है मलकीत के घर। आप मेरे साथ में देख सकते हैं, यहाँ बैठी हुई है मलकीत की बहन है और परिवार की बात करें पूरे गांव में मातम छाया हुआ है। तो चाहता है पूरा गांव कि अभी तक न्याय नहीं मिला उसको। न्याय की बात करें एजेंट के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं है और अगर बात करें डेड बॉडी भी नहीं आई है। भाई देखो परिवार से लाल चला जाता है, चलो सदमा हो गया हो गया, लेकिन डेड बॉडी आंखों के सामने मरा पड़ा है लेकिन डेड बॉडी नहीं आ रही है, ये सबसे बड़ी बात है। तो ऐसे में अभी उसकी बहन है, उनसे बातचीत करेंगे, क्या दरख्वास्त करना चाहेंगे सरकार से, अभी तक अभी न्याय नहीं मिला मलकीत को और डोंकी तरीके से जो भी भाई जाता है कृपया ऐसा ना करें, पैसे भी जाते हैं और एक लाल भी जाता है माँ का, भाई का अपना भा, बहन का अपना भाई जाता है, तो ऐसे में ऐसा काम ना करें। बेबे राम राम।
राम राम।
अच्छा, जो मलकीत था अब तक कदे बा, कद बात हुई थी जब लास्ट बार जब गया था?
मेरे साथ तो चार मार्च को हुई थी बात, लेकिन छोटे भाई को के साथ सात मार्च को सुबह बात हुई थी। उसने मैसेज किया था जिस टाइम वो वहां से चला था सैल्वाडोर से ग्वाटेमाला के लिए, उसने मैसेज भी किया था, फोटो भी भेजी थी कि मैंने ये कपड़े डाल रखे हैं और मैं अभी यहाँ से आगे के लिए चल रहा हूँ। आगे मेरे पास चार पांच दिन शायद मेरे फोन में नेटवर्क ना रहे तो तुम टेंशन मत लेना, चार पांच दिन शायद बात भी ना हो पाए। तो दो दिन बाद ही एक लड़के का मैसेज आ गया था कि आपका भाई हमसे अलग हो गया, उसको ढूंढ लेना।
अच्छा।
तो दो दिन बाद ही मेरे भाई ने ढूंढना शुरू कर दिया था उसको, लेकिन एजेंट ने कुछ नहीं बताया उसके बारे में, जो कि उसको पहले दिन से ही सब कुछ पता था।
अच्छा।
हाँ।
तो क्या कह के गया था मलकीत, क्या करने जाना है, काम धंधा नहीं है या फिर इतने पैसे लगा कर क्या करना है?
काम धंधा करने के लिए गया तो था कि घर के में हालात ठीक नहीं है, क्योंकि यहाँ पे तो फसल वगैरह कुछ होती नहीं है, होती है तो बारिश के सारी फसल खराब कर देती है। तो काम करने के सपने से ही गया था कि चलो मैं बाहर जाऊंगा, छोटा भाई यहाँ पे रहेगा, अच्छा गुजारा हो जाएगा हमारा।
बिल्कुल बिल्कुल। तो चालीस लाख रुपए एजेंट ने लिए सुना है।
हाँ, चालीस लाख रुपए में बात हुई है।
तो फिर ऐसा क्या हुआ कि उसने इस प्रकार की घटना को अंजाम दिया?
पता नहीं, हमने तो एक नंबर में ही बात की थी, उसने बोला था कि मैं फ्लाइट के रास्ते से ही लेके जाऊंगा, लेकिन वो वहां से उनको पैदल लेके जा रहा था एजेंट।
अच्छा।
हाँ।
तो क्या पैसे नहीं मिले एजेंट को?
पैसे दे रखे थे, पच्चीस लाख पहले दे रखे थे उसको, पंद्रह लाख रुपए उसको मैक्सिको पहुंचने के बाद देने की बात हुई थी।
तो आपके भाई से आपकी बात क्या हुई बातचीत भाई, कैसे क्या कुछ?
भाई से तो मतलब जब उस टाइम तो वो ठीक ही था, नॉर्मली बात हुई थी उस टाइम तो कुछ पता ही नहीं था कि आगे ऐसी घटना भी हो जाएगी।
कहीं करता बेबे मैं पहुंच जाऊँ, कोई दिक्कत नहीं, सारी चीज ठीक हो जाएगी।
हाँ, उस टाइम जब वो चार मार्च को बात हुई थी उस टाइम तो ठीक ही था, वो होटल में ठहरे हुए थे, उसके दो दिन बाद चले थे वो आगे के लिए।
कितने के लोग थे साथ में, बताया था भैया साथ साथ के और?
हाँ, बारह बच्चे थे वो एक ग्रुप में।
अच्छा। तो ग्रुप वाले क्या और कोई मैसेज नहीं आया भाई ऐसे घटना हुई या फिर मत से ऐसे अलग होया?
हाँ।
बस एक ही बार मैसेज किया था एक लड़के ने कि आपका भाई वहाँ पे कुछ फायरिंग हुई थी, धुआँ हो गया था तो हमें कुछ दिखाई नहीं दिया, आपका भाई हमसे अलग है उसको ढूंढ लेना बस, इतना ही मैसेज है।
अच्छा।
उसके बाद कुछ किसी ने भी एजेंट ने उनको दबा दिया कि किसी को उनके घर वालों से कांटेक्ट नहीं करना, किसी के बारे में कुछ नहीं बताना है। तो उसके बाद किसी ने भी हमारे साथ कुछ भी बात नहीं की।
यानी कि उनको भी टॉर्चर किया गया।
हाँ, उनको भी टॉर्चर किया गया, उन्होंने भी कुछ नहीं बताया, सबने बताने से इनकार।
तो मलकीत की कितनी उम्र थी, क्या कुछ करता था मलकीत?
खेती करता था, उसकी उम्र पैंतीस साल थी।
अच्छा, तो शादी वगैरह हो रही थी?
हम्म शादी नहीं करवाई थी उसने, उसका सपना था बाहर जाने का कि मैं, हाँ विदेश में जाने का सपना था उसका।
विदेश में जाने का। तो अभी तक आपके भाई को न्याय नहीं मिला, तो क्या चाहते हैं भाई, क्या मतलब अभी तक कार्रवाई हुई है आपके भाई को लेकर?
एफआईआर तो करवा रखी है, लेकिन कार्रवाई अभी तक एजेंट के ऊपर कुछ नहीं हुई है।
हम्म।
हमारी सरकार से यही दरखास्त है कि हमारे भाई की डेड बॉडी भी मंगाई जाए और एजेंट के ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए ताकि आगे किसी के साथ ऐसी दुर्घटना ना हो।
एक और बड़ी बात वे, जैसे आपने अपना भाई खोया है, एक माँ ने अपना बेटा लाल खोया है, तो ऐसा किसी के साथ ना बने, पैसे भी गए बेटा भी गया, तो ऐसे में आप दूसरों को क्या कहना चाहोगे?
दूसरों से भी मेरी हाथ जोड़कर यही विनती है, थोड़ा खा लो, अपने घर में रहो, दो नंबर में ना जाओ, एक नंबर में जाना जिसको जाओ अच्छी बात है।
बिल्कुल।
हमने भी पैसे तो वैसे एक नंबर के ही दिए थे, लेकिन हमारे साथ धोखा हुआ है, आगे किसी के साथ ना हो ऐसा।
दुख गया। तो अभी एजेंट से दोबारा बातचीत हुई आपके परिवार के किसी व्यक्ति की, भाई आपने ये मतलब ऐसा क्यों कर दिया, पैसे भी पूरे ले लिए और फिर भी ये काम कर दिया?
उसके बाद तो उसने फोन ही बंद कर लिया, उसके बाद उसके साथ कोई बातचीत हुई नहीं, लापता उस दिन से वो।
अच्छा। कोई साथ वाले व्यक्ति से साथ बात हुई जो उसके साथ गए थे, उनके परिवारों से बातचीत हो?
नहीं, उन्होंने भी मना कर दिया सब। अभी वो कैंप में थे, पता नहीं निकले या नहीं निकले, अभी तो वो उनसे कुछ बात नहीं हुई।
अच्छा, तो जैसे जो और बच्चे गए थे उनके परिवार के लोग भी आए आपके यहाँ घर पे?
हाँ। नहीं, वो नहीं आए हैं,
भाई किसी ने बातचीत?
उनको पता नहीं है अभी शायद।
अच्छा।
उनके घर वालों से पहले जब ढूंढ रहे थे तब तो कांटेक्ट किया था, अगर आपका बच्चा कैंप से निकले तो हमारी बात करवाना, लेकिन उसके बाद तो टाइम ही नहीं मिला उनको। वो तो हमारे पास वैसे ना।
तो जब आपने फोटो भेजी है तभी वो सोशल मीडिया के माध्यम से आपकी वीडियो मिली है, तो वो वीडियो भी डालने की कोशिश करेंगे जो सोशल मीडिया पर वीडियो आई थी, तभी इनको इनके परिवार को पता चला भी ऐसे ऐसे उसके साथ ये घटना घट चुकी है और पूरा परिवार सदमे में।
हाँ तभी आई है, वैसे नहीं पता चला हमें।
आप सभी ने भी इस खबर को शेयर करना है और न्याय दिलाना है मलकीत को, उसकी डेड बॉडी अपने गांव में पहुंचनी चाहिए और जिस प्रकार से जिस एजेंट ने भी ये गलत काम किया है उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। और भी उनकी मौसी जी है, हम्म, हम्म, हम्म।
बेबे जैसे एजेंट है ना ये धोखा देवा है जाल में फंसा हुआ है गुमराह करे लोगों की एक नंबर में भेजांगे लेकिन पैसे ऐंठने का काम कर रहे हैं और उसके बाद इस तरह का हादसा होया है तो क्या कार्रवाई होनी चाहिए एजेंट के खिलाफ?
हम्म।
क्या कार्रवाई होनी चाहिए?
कार्रवाई तो जो सरकार को उचित लगे वही करनी चाहिए। हम तो भाई
नहीं, आप भी तो कोई मांग करते हो भाई ये कार्रवाई होनी चाहिए।
कार्रवाई मारा बच्चा की बुढ़ी आओ
ताकि और भाई है इस तरह से उनकी भेंट ना चढ़े,
हम्म।
और बच्चा का ऐसा काम ना बने।
हम्म।
ऐसा ना हो।
ऐसे एजेंट को जान से मार दिया जाए तो उसको पता चले कि हाँ अगले को कितना दुख हुआ है।
बिल्कुल सही बात है। किसी पर उसके
या फिर उसका बेटा मारा जाए तब उसको पता चले कि हाँ अपने बेटे के बिना, भाई के बिना कैसे जीना पड़ता है।
बिल्कुल बिल्कुल। आपका क्या लगा था जी मलकीत?
बेटा तो मेरे जन्मिया था।
आपका था जी। अच्छा, आपका कितने बच्चे हैं?
दो लड़के थे, एक लड़की थी।
बड़ी लड़की थी। अच्छा
बड़ा था वो बड़ा था।
मैं छोटी हूँ, वो बड़ा था मेरे से।
अच्छा, वो बड़ा था। तो क्या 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 गया था? माँ सपने पूरे करूंगा, सारी चीजें होएगी, मतलब ये कुछ क्या कहता बड़ी नौकरी, विदेश में जाऊं,
बस मैं कह करदा शादी भी नहीं कराई ब्याह।
विदेश में जाऊंगा, विदेश में जाने का सब छोटे लग गया था कहना भाई विदेश।
हाँ हाँ विदेश में जाऊँ मैं। हाँ छोटे लग गया था तो कहना तो, तो छोटे तो मन था मैं बाहर जाकर शादी कराऊंगा, मैं जानी छोरी दुखी नहीं करता, मैं आपका बाहर काम संभालूंगा ना।
अच्छा अच्छा अच्छा, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है।
हाँ ये
तो विदेश में गया भी, पीछे भी लाए और इतना उल्टा भी हो गया आपके बेटे के साथ।
के मेरा भी उसके कर्मा की बहगी के कमा भी जेंट ना हमने के मेरा जेंट किसा है।
हम्म, हम्म,
हम तो जेंट का पास भी नहीं होता या धर्म था जो जेंट ही है। पहला पचारी का था, एक ननद का लड़का था उसके हाँ हाँ उसके
अच्छा, वो पहले भी जा रहा था,
हाँ वो चौदह दिन में पहुंचा दिया था उसी एजेंट से, तभी उस पर विश्वास बना था।
थोड़ा विश्वास हो गया था भाई पहुंचाया था।
हाँ इसीलिए उसी एजेंट के पास गए थे।
उस पे भी इतने पीछे लिए थे,
हाँ पैसे उससे भी इतने लिए थे, लेकिन वो फ्लाइट के रास्ते से ही गया था, दुबई से सीधी मैक्सिको की फ्लाइट हुई थी उसकी।
जंगलों के रास्ते से नहीं गया।
नहीं वो बिल्कुल भी पैदल नहीं चला था, दुबई से सीधा मैक्सिको पहुंचा था।
फिर ऐसा क्या हुआ कि इसको जंगल के रास्ते से ले जाना पड़ा इनको?
पता ही नहीं ऐसा क्या हुआ कि उसको जंगल के रास्ते से लेके गया।
क्या पीछे पीछे ज- बचाने का चक्कर था भाई?
हाँ पैसे बचाने के लिए उसने ऐसा किया, पैसे तो उसके भी उतने ही थे और उसके भी उतने ही थे।
भाई जंगलों के रास्ते सस्ते पे। अच्छा, तो ताई के सजा मिलनी चाहिए एजेंट ने?
भाई हमारे बेटा तो का करे कर खर्चा मिलना चाहिए मामी किसका तो भरा।
बिल्कुल। अच्छा, वो खर्चा ठहका कुकर भरा था इतना चालीस लाख।
तेरे मेरे को तो इन पर लिए ब्याजा पे। हाँ
अच्छा, तो भाई ये बड़ी बात निकल कर आई है, जो चालीस लाख रुपए दिए गए हैं, ये देख माँ बाप कहाँ से लेके आएंगे जब अगर इतने अगर इतने पैसे होंगे ना तो यही नहीं काम कर लेंदा, तो चौकोता पे किसी पे ब्याज पे मतलब उठा कर करे थे वो पैसे। तो आप सभी से अपील रहेगी कि इस खबर को शेयर करें और सरकार से भी मैं चाहूंगा कि सहायता करें इस परिवार की, और जो चालीस लाख रुपए दिए है एजेंट पे वापिस आनी चाहिए और उस एजेंट के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए और उसको न्याय मिलना चाहिए, उसकी डेड बॉडी आनी चाहिए। अ, अच्छा माता जी, एक और बात रहेगी, आप कितने किसी और के साथ ना बने ऐसा मतलब।
हाँ किसो का भाई बच्चे सब ना अपने अपने प्यारे हैं।
हम्म,
माँ जन्म देवा बहुत झाड़े भरा है।
हम्म। और माँ देखने लग रही है, उन तक ये कहना चाहोगे अपना बेटा ना इस तरीके से ना भेजो भी।
हाँ हाँ भाई अपने बच्चे सब ना प्यारे हैं, अपने बच्चों की संभाल करनी चाहिए। हमने जिन ज्ञान नहीं था हमने सऊदी आएगी बीत गई मैं को अपना गला बीत जाए जिद बेरा लगता है।
अच्छा, चालीस लाख रुपया आपने ठहर रखे थे उन्होंने।
ठहर के और मारा घर कर से बेटा धरे थे ब्याज पर ले आए बेचारे कड़ियां कड़ियां पूछ पूछ के।
अच्छा, कड़ा कड़ा ब्याज बूझ पे। अच्छा
बहुत
किसी को दस किसी को
हाँ
मर पड़का करे थे, कौन से घर अंदर रहे थे।
पाँच बटले करे
अच्छा,
अब तीन दिन का वो दिया था ले जेंट
सिर्फ तीन दिन का ही टाइम था, तीन दिन में करके दिए थे पैसे भी।
तीन दिन का समय दिया था, क्या समय दिया था?
हाँ बस अभी परसों की फ्लाइट है, जैसे आज बताया था कि परसों की फ्लाइट है।
भाई चालीस लाख रुपए दो, तो पच्चीस लाख दे दिए थे हैं, बाकी पंद्रह को कद के
हाँ हाँ पच्चीस लाख दे दिए थे। पंद्रह मैक्सिको पहुंचने के बाद की बात हुई थी, लेकिन दबाव पहले ही बना रहा था आपके भाई।
मैक्सिको भाई पहले दो पंद्रह,
हाँ पंद्रह पहले ही दे दो, आपके भाई से बात उसी दिन हो जाएगी।
तीन दिन में चालीस लाख करने पड़े। देखो भाई परिवार कितने सदमे में है।
तीन दिन में।
तो चालीस लाख रुपए की जो बात आई थी, चालीस लाख परिवार कहाँ से लेके आएगा? फसल है नहीं, फसल मर जाती है आई बार। तो ऐसे में जो परिवार ने कर्जा उठाया और ये कर्जा अभी सिर पर है, साथ में एक बेटे, जवान बेटे की लाश का कर्जा और साथ में जो चालीस लाख रुपए है उसका कर्जा और एक और बड़ा कर्जा, अगर न्याय नहीं मिला इनको वो बड़ा कर्जा है, वो भी उतारना है। क्या कोई बहन चाहती है आपको भाई जो आपका कर्जा है न्याय का वो भी उतरे?
हाँ मेरे भाई की डेड बॉडी भी वापस आनी चाहिए, हमारे पैसे भी वापस आने चाहिए और उस एजेंट को भी सजा मिलनी चाहिए।
तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इस खबर को शेयर करें और मलकीत को न्याय जरूर जरूर दिलाएं। अभी एसपी साहब से बातचीत करेंगे गांव के लोग, जब भी कल बात करेंगे तो उसके बाद हम रहे देखेंगे कि क्या रहा, क्या एसपी साहब ने आश्वासन दिया। और जो कमलेश ढांडा है यहाँ, अ, मटो जो किलायत से पड़ती है मंत्री कमलेश ढांडा, उनसे ही बातचीत करना चाहेंगे कि क्या रहा क्या नहीं। फिलहाल अब मटौर गाँव में जैसे पहुंचे थे, हमारा भी यही प्रयास है कि मलकीत को न्याय मिले। आप सभी इसमें राय रखें और डोंकी तरीके से जो व्यक्ति जाते हैं उसके बारे में थोड़ा सा आप राय रखें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा खबर को शेयर करें। धन्यवाद।